डियर स्टुडेंट्स चली हम लोग चलते हैं क्लास टुवेल्थ के लिए सबजेक्ट मैथेमेटिक्स को पढ़ना सुरू करते हैं जैसा कि आप जानते हैं हम लोग भी मैथेमेटिक्स में इंटिग्रेशन चैप्टर को पढ़ रहे हैं और इस integration वाले chapter में हम लोग NCRT book को follow करते हुए exercise 7.4 को पूरी तरीके से खतम कर लिये हैं तो चलिए आगे हम लोग start करते हैं आज exercise 7.5 का theory ठीक है क्योंकि कोई भी exercise को करने से पहले theory उसका वफ़ना बहुत जरूरी है ठीक है तो चलिए हम लोग theory पढ़ना start करते हैं तो इस theory में हम लोग सबसे पहले दिखेंगे कि integration को कुछ formula ठीक है formula of integration या फिर integration of following function टॉपिक देंगे integration of following function ठीक है integration of following function यानि कि कुछ function है जिसका हम लोग integration कर सकते हैं तो अब उसका कौन-कौन से function है तो फरस्ट में अगर मान लिया कोई dx है उपर और root under one minus x square रहेगा तो इसका integration हो जाता है दोस्तों sin inverse x plus में c याद रखिएगा dx बटा root under अगर one minus x square रहेगा तो इसका integration क्या होता है sin inverse x दूसरा कि अगर sin of integration रहेगा dx बटा one plus x square रहेगा तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अगर इस तरीके अगर integration रहेगा one plus x square तो इसका answer होता है tan inverse x plus c ठीक है क्या होता है tan inverse x plus c अगर मान लिया दोस्तों integration रहा dx बटा x और root under x square minus one तो इसका हो जाता है sin inverse x plus c इसका क्या होता है sin inverse x plus c ठीक है ये तीन important flowing function था ये तीन important function है जिसका integration करके हम लोग इसका answer निकाल सकते है ठीक है तो ये तो हम लोग पहले भी formula पड़े थे क्योंकि sin inverse x का जो differentiation होता है 1 by root under 1 minus x square होता है तो इसका उल्टा 1 by root under 1 minus x square का होता है integration क्या तो sin inverse x ठीक है integration dx by 1 plus x square क्या होता है 1 plus x square का होता है tan inverse x तो दोस्तों ये formula तो हम लोग पहले ही पड़े थे चलिए next और कुछ important parametric form देखा जाए तो अब next topic लिया जाए वो formula इसको पहले भी याद कियोंगे आप में भी और नहीं याद कियोंगे तो याद कर लिजेगा integration by using using pf अब देख लो वई ये बाते समझना आपको बहुत important है ठीक है कि आखिर जो integration करेंगे ओ पीएफ का using कैसे करेंगे pf का मतलब होता है दोस्तों partial fraction पीएफ का मतलब partial fraction अगर आपको कैसे समझ में आएगा कि ये partial fraction का integration तो जैसे कि integration हम लोग किये हुए है substitution method से उसी तरीके से आपको जानना चाहिए कि partial fraction से हम लोग integration कैसे करेंगे ठीक है तो इसके लिए भी कुछ rule नियम है जला पहला वाला rule नियम देखते है पहला वाला rule नियम है कि अगर उपर रैखिक समी करन रहे px minus px plus q रहे ठीक है और निचे दू पार्ट में गुनन खंड रहे जैसे x minus a और x minus b दोस्तों यहाँ पे p और q भी क्या है एक constant है constant है a भी क्या है a और b भी constant है तो अगर उपर में रैखिक समी करन रहे और निचे में गुनन खंड के रूप में x minus a और x minus b रहे तब आपको पता होना चाहिए इसको दो पार्ट में तोडते हैं a बटा x minus a plus b बटा x minus b इसका यूज करके a और b कामान पहले हम लोग निकालेंगे ठीक है पहले आप सिखते जाएगे क्या क्या बोल रहे हैं पहला situation कब जब उपर में रैखिक समी करन होगा px plus q और निचे में x minus a और x minus b क्या है गुनन खंड में है तब इसको हम लोग दो पार्ट में तोडएंगे a और d में चलिए दूसरा अगर ऐसा रहेगा तो कैसे करेंगे जैसे मान लिया कि उपर में रैखिक समी करन तो है ठीक है उपर में रैखिक समी करन है यानि कि उपर में रैखिक समी करन जरूर है लेकिन निचे में hall square रहेगा तब इसको कैसे तोडएंगे तो दोस्तों इसको तोड़ने का rule है कि a लिखे और बटा में जो hall square है उसको सबसे पहले x पलस a लिख लिजए और पलस b में उसको क्या किजए अब की बार पूरा का पूरा square उसको वैसे ही चाड़ा दीजए समझ में आ रहे है यानि कि जब अगर दोस्तों हर में square रहेगा जिसे उपर रहेखे एक समिकर और नीचे में hall square रहेगा तो पहले उसको square को हटा कर a के नीचे लिखेंगे पलस b अब a और b क्या है तो अपने तरप से माने हुए है a और b इसका हम लोग use करके a और b का value निकालेंगे अभी आप पहले देखते चलिए कि आखिर कैसा situation रहेगा तो कैसे करेंगे दोस्त अगर मान लिया इसी टाइप का एक और question है जैसे मान लिया कि यहाँ पर dx पलस e है तो यह भी तो रेखिक समिकरन है लेकिन नीचे जो है x-a का hall square तब किसे करेंगे तो उपर dx e रहे चाहे px क्यों रहे ऊपर वाला से मतलब नहीं है हमको हमेशा नीचे वाला से मतलब रखना है कि इसको अगर square है hall square रहेगा तो कैसे तोड़ना है तो a लिखना है और बटा में square को hall square वाला को अटा देना है प्लस हटा कर x-a न बचेगा और b बटा अब की बार पूरा का पूरा x-a का hall square है आप लिखने का तरीका समझे कि अगर नीचे वाला गुननखंड किया हुआ रहेगा तो आराम से उतना भाग में बाट देंगे दूगो गुननखंड रहेगा तो a बटा उतना बी बटा उतना अगर square रहेगा तो इसको भी दो पार्ट में बाटेंगे लेकिन एगो बिना square का और एगो square करके यहां पर भी वही काम करेंगे अच्छा चौथा situation अगर मान लिया दोस्तों ऐसे रहेगा px square पलस qx पलस r उपर द्विघात समिकरन रहेगा समझ में आ रहा है और नीचे तीन को गुनन खंड रहेगा x-a x-b और x-c तो नीचे कितना भी गुनन खंड में आगर तीन को गुनन खंड है तो इसको तीन को बटा में तोड़ेंगे a बटा x-a पलस b बटा x-b पलस c बटा x-c समझ में आ रहे है यानि कि px square पलस qx पलस r उपर द्विघात समिकरन है तो उपर से हमको ज्यादा मतलब रखना ही नहीं है नीचे वाला आप देखिए और यही situation आपको समझना है कि अगर नीचे वाला गुनन खंड तीन को गुनन खंड में रहेगा तो इसको तीन पार्ट में तोड़ेंगे a बटा x-a b बटा x-b और c बटा x-c यह जो c है वो बड़ा बड़ा c है बड़ा c बड़ा b बड़ा है और यह छोटा है ठीक है अब यह भी उपर वाला जो लिख रहे है इसका वैलू हम लोगों को निकालना होगा अभी आप देखते चलिए सब चीज हम आपको बताएंगे अच्छा अगला situation अगर question ऐसा रहेगा कि उपर द्वीगात समी करन रहेगा पी एकस स्कुरा इक्स प्लस लाइक उपरवला से मतलब नहीं है हमको कुन्हों नीचे वाला देखना है नीचे वाला दोस्त ऐसा रहेगा देखलो एक समाइनस एक आ आहला स्कुरार ठीक है और इंड़ू X- बीट सरा रहेगा तो कितना आयंहों घॉद छीयूम्यम लुग तीन फार्ट में तोड़ेंगे चीद द्रह असक्वारी है फाल हर तुम क्लोड़ के था धकिस्वावार थैस हो दो फार्ट में तोड़तै नवे यॉर हा गया गुनratic की फेना अपार्ट में तोड़ेंगे तीन मतलब यह हुआ कि A बटा X माइनस A पलस B बटा X माइनस A का हॉल स्क्वार इसको खाली तोड़े तो इतना इतना में तूटेगा और फिर C बटा C बटा कितना? X माइनस में B ठीक है? C बटा X माइनस B यानि कि अगर ऐसा सिचुवेशन रहेगा तो हम लोग तीन पार्ट में तोड़ते हैं A, B और C चलिए, आगे हम लोग देखते हैं, अगर दूसरे टाइप का सिचुवेशन रहा, कैसा सिचुवेशन? दिखाते हैं छट्ठा अगर उपर द्विघात समी करन रहा, B X स्कूर प्लस Q X प्लस R और निचे में हर में X माइनस A रहेगा और फिर यहाँ पे द्विघात समी करन रहेगा जैसे X स्कूर प्लस B X प्लस C तब इसको कैसे करेंगे, अभी आप चीजों को यह समझे कि कैसा कैसा सिचुवेशन रहेगा तो हम कैसे कैसे पार्ट में तोड़ेंगे, देखलो हर में क्या है? एगो गुनन खंड में X माइनस A है और फिर द्विघात समी करन रहा, तो सबसे एगो गुनन खंड वाला को आ आप यहां से तोड़ दिजिए A by X माइनस A, ठीक है? फिर प्लस, अब जब द्विघात समी करन नीचे में रहेगा, तो इसको दो पार्ट में तोड़ते हैं, BX प्लस C, दोनों साथ में, और बट्टा, X स्क्वार प्लस BX प्लस C, ठीक है? यह ऐसा कब करते हैं? देखलो, पहले हम लोग क्या करते थे? कि अलग-अलग A, B, C को तोड़ते थे हैं, लेकिन किसके वज़ा से BX प्लस C को साथ में रखना पड़ रहा है? किसके वज़ा से? तो यह नीचे द्विघात समी करन आ गया, ठीक है? गुनन खंड में द्विघात समी करन, इसलिए इसको हम लो PX Q, QX स्क्वार, RX, RX प्लस S, ठीक है? उपर त्री घात आ गया और नीचे इसे आ गया, X माइनस A, X माइनस B, और फिर X स्क्वार, X स्क्वार, प्लस DX प्लस E, तो अब इसको कैसे तोड़ेंगे? तो भाई मेरे, जब यह अलग-अलग उनन खंड में, तो इसको आप A बटा, X माइनस A, प्लस B बटा, अलग-अलग है? रखिक समिकरन में, अलग-अलग तोड़ तुझे, प्लस, लेकिन दोस्तों, यह द्विघात समिकरन है, तो इस द्विघात समिकरन के लिए आप CX और D को एक साथ रखिए, और तब नीचे द्विघात समिकरन रखिए, स हर में, अगर रखिक समिकरन अलग-अलग, X माइनस A, X माइनस B अलग रहेगा, तो उसको अलग-अलग तोड़ना है, लेकिन जैसे ही द्विघात समिकरन आ गया, तो X को साथ लेकर, जैसे A और B हो गया, तो CX पलस D लिखेंगे, और उसके नीचे अगा द्विघात समिकरन तो दोस्तों, हम लोग जो भी पढ़ रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं, पार्सियल फ्रेक्शन का इंटिग्रेशन, अब पार्सियल फ्रेक्शन होता क्या है? तो पार्सियल फ्रेक्शन में यही होता है, वो आपसे यही चेक करवाएगा, कि निचे अगर गुननखंड में रहत तब आप कैसे तोड़ेंगे अगर ये भी अस्क्वार ही है तो आप कैसे तोड़ेंगे अगर नीचे तीन ठोगुनन खंड में रहेगा तो आप कैसे तोड़ेंगे अगर नीचे में एगो अस्क्वार रहे होल अस्क्वार रहे गो एगो ऐसे ही रहेगा तब आप इसको कैसे मतलब नहीं है हम निचे वाला देखेंगे एक्स मैनस से एक्स मैनस भी तो इसको अलग-अलग तोड़ा लेंगे क्योंकि सिंपल सिंपल में है लेकिन यह द्विघात समिकरन है तो इसको तो दोस्तों आप इन फार्मुले को इन पी एफ को यानि कि पार्सिल फ्रेक्शन को अच्छे से नोट करके एक बार अच्छे से समझने का प्रयास किजिए कि आखिर इतना को हम ऐसे क्यों तोड़ रहें और कैसे हो रहा है क्या कंडिशन है अब इस कोश्चन पर अधारित इस क्यों लिख रहे हैं कैसे लिख रहे हैं क्या हो रहा है सब चीज बारे में हम लोग बात करेंगे तो दोस्तों आज के लिए इतना ही तब तक के लिए धन्यमाद